How to enable desktop site in mobile in Google Chrome. तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो पे हम जानेंगे कि अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र में डेस्कटॉप साइट को चालू कैसे करें, जिससे आप किसी भी वेबसाइट को बिल्कुल कंप्यूटर की तरह यूज़ कर सकते हो। कई सारी वेबसाइट कुछ इस तरीके की बनाई जाती है कि सिर्फ वह पीसी पे दिखाई दे, लैपटॉप पे दिखाई दे, फ़ोन में ना दिखाई दे, या आपको किसी और वजह से उस वेबसाइट को अपने मोबाइल में चलाना हो तो कैसे करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आप एक नया पेज ले लीजिए कुछ इस तरीके का। फिर आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। ऊपर आपको दिखाई देंगे यहाँ पे 3 डॉट, इस पर टच करें। अब यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन डेस्कटॉप साइट, कंप्यूटर बना हुआ है यहाँ पे। तो ये ऑप्शन हमें इसलिए ही दिया हुआ है ताकि हम इसे कंप्यूटर के तरह यूज़ कर सकें। तो आप इसे चालू करें। अब यहाँ पे आपको वो वेबसाइट ओपन करनी है या वो चीज़ ओपन कर लेनी है जिसे आप अपने कंप्यूटर में ओपन करना चाहते हो, पर आपके पास कंप्यूटर वगैरह नहीं है, आप उसे फ़ोन में ही ओपन करना चाहते हो। तो यहाँ पे हम facebook.com search करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं facebook.com। यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं यहाँ पे हम, और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फेसबुक है हमारा वो बिल्कुल कंप्यूटर की तरह ही इसमें ओपन हुआ है। इसके अलावा अगर हम गूगल ओपन करेंगे, सिर्फ गूगल, तो वो भी हमारा कंप्यूटर की तरह ही ओपन होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने गूगल ओपन करा है तो जो पेज है हमारा कंप्यूटर की तरह ही आ रहा है। तो ऐसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में।